अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो बहुत मुश्किल रेसिपी नहीं है, बहुत आसान है, लेकिन सबसे ज़्यादा काम आने वाली रेसिपी है। तो ये हमारी birista की recipe है, जिसको Tali Hui pyaz भी कहते हैं। ये Biryani की जान होती है, Biryani में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। वैसे तो हम जो भी खाना बनाते हैं सभी में pyaz जो हमारा बहुत अहम किरदार निभाता है। तो अगर इसको हम पहले से ही फ्राई करके रख लेंगे डब्बे में भरकर, तो हमारी जो cooking की प्रोसेस रहती है वो बहुत आसान हो जाती है। तो देखिए pyaz को हमें लेना है और इस तरह से छीलना है। छीलना है आपको सिखाना नहीं पड़ेगा, लेकिन इसका मेन पार्ट ये है कि इसका जो ये वाइट वाला हिस्सा है इसको हमें निकालना होता है अच्छी तरह से, तभी हमारा perfect birista बनकर तैयार होता है। तो इस सफ़ेद वाले हिस्से को निकाल देने के बाद हमारा pyaz जो काटने के बाद अच्छी तरह से खुल जाती है। तो देखिए ये मैंने वाइट वाला सारा हिस्सा निकाल दिया है इसका। अब इसको पतला पतला स्लाइस कर लेंगे। अगर आपके पास स्लाइसर हो तो स्लाइसर की मदद से कर लें। pyaz को काटने के बाद इस तरह से हाथों से इसको दबा दबा कर खोल लेंगे, इसकी सारी परत अलग हो जाएगी, तो जिससे हमारा जो pyaz fry करने में बहुत आसान हो जाते हैं, वो जल्दी से pyaz जो हमारा फ्राई हो जाता है। तो चलिए तेल को गर्म कर लेते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गई है। तो इसमें पहले हाथों में लेकर थोड़ा सा pyaz डालेंगे, क्योंकि इसके जो बबल्स है बहुत ज़्यादा ऊपर तक आते हैं। तो अगर आपको कोई इंजरीज ना हो इसकी वजह से थोड़ा थोड़ा pyaz करके इसमें डालें। तो मैं यहाँ पर लगभग 500 ग्राम pyaz ली हूँ, जिसको मैं आधा आधा करके फ्राई कर रही हूँ। तो एक बार में मैं 250 ग्राम जितना pyaz को फ्राई कर रही हूँ। तो तेल अच्छा आपको खुले बर्तन में ले लेना है, जिससे कि हमारा pyaz आराम से उसमें तैर सके। तो इससे pyaz हमारा बहुत जल्दी से फ्राई होगा और एकदम क्रिस्पी बनेगा हमारा pyaz. तो इसको हाई फ्लेम में अभी हमें फ्राई करना है। और जैसे इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, हल्का सा पिंक कलर आ जाएगा, तो जल्दी से आप गैस की फ्लेम को उस टाइम पे स्लो कर दें, क्योंकि उसके बाद जो हमारा pyaz बहुत जल्दी से पकने लगता है। तो अभी थोड़ा सा वक्त लगेगा, आपको थोड़ा सब्र से काम लेना है, थोड़ा सा टाइम लगता है ये फ्राई होने में। इसके लिए हम इसको पहले से फ्राई करके रख लेते हैं, तो हमारी जो Biryani बनती है या कोरमा वगैरह हम बनाते हैं वो आसान हो जाता है बनाने में, क्योंकि pyaz जो है सबसे ज़्यादा वक्त लेता है पकने के लिए। तो अब देखिए इसमें हल्का पिंक कलर आ गया है। मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दी है अभी। अब इसको लो फ्लेम में पकाएंगे। अब इसको थोड़ा भी देर छोड़ना नहीं है हमें, इसको लगातार हिलाते हुए पकाना है। तो देखिए इसमें एकदम लाइट गोल्डन कलर आ गया है। अब यहीं पर इसको थोड़ा सा चलाते हुए हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा कलर डार्क होने तक का आप इंतज़ार ना करें, क्योंकि pyaz को निकालने के बाद में pyaz का कलर और डार्क हो जाता है। तो जैसे लाइट गोल्डन कलर होएगा हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने जो pyaz को फ्राई किया है उसका कलर कितना अच्छा आ गया है।
तो एकदम देखिए गोल्डन कलर हो गया हमारा प्याज। इसको मैं चम्मच से इस तरह से दबा कर निकाल रही हूँ। इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है सभी इस कढ़ाई में निकल जा रहा है। आप चाहे तो प्याज को निकाल कर किसी छलनी में भी रख सकते हैं, जिससे कि इसका सारा एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए और प्याज एकदम क्रिस्पी हो जाए। तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने अच्छी तरह से दबाकर प्याज को निकाला है। इसमें कोई भी ऑयल नहीं है अभी। तो इसको निकालते के साथ जैसे हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसको फटाफट हाथों से इस तरह से अलग अलग कर लेंगे। प्याज को आपस में चिपका हुआ रहने ना दें, क्योंकि ये जब तक चिपका हुआ रहेगा आपस में ये गर्म रहता है प्याज और ये अंदर से पकने पकते रहता है। तो आप फटाफट से हाथों से इस तरह से अलग कर लें, क्योंकि हमारा जो बिरयानी का या फिर कौरमे का जो कलर होता है ये इस birista से ही डिपेंड होता है। क्योंकि अगर इसका कलर डार्क होगा तो आप जो खाना बनाते हैं सालन वगैरह उसका भी कलर डार्क हो जाता है। तो ये देखिए एकदम गोल्डन कलर है और ये जैसे ठंडा हो गया एकदम क्रिस्पी सा हो गया है। देखिए मैंने हाथों में लेकर बस इसको हल्का सा दबाया है और ये किस तरह से टूट रहा है। एकदम हमारा perfect birista बनकर तैयार हो गई। तो आपने आजकल मार्केट में भी देखा होगा कि ये जो birista है रेडीमेड बनाकर वो बेचते हैं। तो क्यों ना हम घर पर ही इसको बनाकर रख लें एकदम हाइजीन तरीके से। हमें पता नहीं होता है वो कब का तेल यूज़ करते हैं दुकान वाले, तो हम इसको घर पर बनाकर हाइजीन तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी हमें कोई भी खाना बनाना हो हम इसको डाल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। जब तक आप अपना ख्याल रखें और मेरी इस रेसिपी को बनाएं। Thanks for watching.